अलाम अलेकुम देर स्टुडेंट्स वेलकम टु पंजाब टेखनिकल एंड साइंस अकेडमी मैं हूँ अकुंस्ट्रक्टर मुहम्मद बिन जमील स्टूडेंट्स हम दीए मैथ 113 चैप्र नमबर थ्री बाइनोमियर थ्यूरम की रैशनलाइज एक्ससाइज की इसको एक्सपैंड करते हुए इसकी थर्ट टम निकालनी है डिरेक्ट भी आप वैसी निकाल सकते हैं लेकिन इस टीज को सूर्प करके देख लेते हैं और तर्ट टम देखते हैं क्या हो सकती है इसकी तो आप चाहिए तो इसको बाइनोमियर एंसीर से कर लें यह फैक्टॉ नहीं ठीक है ना तो यह होजगा हमारा च फॉरसी जीरो ए ऐ की पावर मैक्सिमा में Avec्जीरो फिर प्लस कर ले ते है और फेख सी ओजगा हमारा वंसटॉंट थर्ड टर्म चाहिए है इस तर्ड टर्म को देखे तो 4C2 आपको पहले पता होनी चाहिए देखे 4 Shift C2 क्या आपका होता है 6 के एक्वल यहाँ पे आजएगा 4C2 6 होता है और X स्केर और Y स्केर आजएगा option आप देख सकते हैं कि इसको option A right answer है ठीक है आपको इसी तरह से terms का पता चलेगा क्योंकि यह वाली इसकी first term है यह इसकी second term है अभी जो हमने find किया यह उसकी third term है so terms तरह से find की जाती है next आजएते हैं इसकी second question की तरह जो है एक सी क्यों multiple choice है तो आपकी total terms होंगी 14 के जियन में आपने रखनी है एक ज्यादा ही होते है क्योंकि यह zero से start होती है तो terms आपके होती है zero one two three four 13 तक तो आपको one से 13 तक तो 13 हो गए zero को add कर लेंगे तो कितने हो गए 14 terms आपकी बढ़ेंगी इसका answer है 14 the value of ncr की जो value यहाप बनती है उसमें आपने क्या करना होता है ncr के अंदर क्या आपने n का भी factorial लेना होता है साथ ही divide में आपने r का factorial और in k difference का भी factorial लेना होता है option a जो है जो है इसका right answer है ncr के अंदर जो चार ही है इसके art art ये no no mcqs i think है इसके art art no बिल्कुल उनके अची तरह से practice आपने कर लेनी है इसके साथ ही four question आता है the second last term in the expansion of a plus b की power 7 आखरी second last जो आखरी से पहले वाली term है तो अब अब यहाँ पर क्या करेंगे अब हमें देखना पड़ेगा कि a plus b की power 7 है इसको अब हमें करना पड़ेगा इस साबसे ncr पर ही देखना पड़ेगा लेकर चलेंगे nc मतलब के four c उसके साबसे यहाँ पर देखेगा यहीं से शुरू कर लेते हैं four c zero a की power हो गई seven और बी की power आपकी two हो गई last फिर यहाँ पर आज़ेते हैं four c three ठीक है जी और a की power आपकी हो गई यहाँ पर कितनी five है ना तो five से basically यहाँ पर अच्छा last term भी वसे निकाली जा सकती है हाँ एक चीज़ और इतना सारा काम करने की बजाए एक और तरीका भी है छोटा सा इसे हम वो निकाल सकते हैं कौन सी term कह रहे है second last term seven N और इसकी total terms कितनी होंगी eight साथनी term ही निकाल ली है तो वो अब ncr से निकाल सकते हैं से ना second last term है तो आपकी एक से साथ तक total 8 term है साथनी term निकलेगी A आपका A ही है B आपके पास B है N आपके पास seven है तो second last term r plus one equal two अगर आप है तो popärtman equal to seven करें लिए कोड़ seven minus пять करेंगे तो थो हो जाएगा तो हम आपने निकाल लिए यहां पर hour plus one इससे निकलती है तो ncr आगी पावर हो गी n minus सारोड बी की पावर आच इसका भी निकाल सकते हैं तो मैं आपक्यों होगे six plus one करेंगे तो साथ में टर्म मिलेगी आपको तो ncr में आपका क्या जिए n7 7c6 हो गया a आपके पास a की पावर होगी 7-6 और b की पावर कितनी हो गया आपकी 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 डेफिनेटली 6 हो जाएगी आर जो 6 है टर्म 7 है आपकी और 7c6 अब आपको यहाँ पे केल्कुरेटर पर देखना प एक तो a हो गया आपका 7-6 a आगया और b की पावर 6 आगी 7a की पावर एए और b की पावर 6 इसका b आउनसर आता है 4 वाले का देख़िए बखमी पुक में 4 वाले का आउनसर आपका वो b ही है तो मेरा ख्याल है कि आपको टर्म्स के बारे में आइडिया होगा इससे किस तरह स वापिस लेके चलो तो इसकी 13 टर्म को भी आप डिफाइंड कर सकते हैं ऐसी फॉर्मूला से यानि देखें टोटल 13 है तो वह तो फोर्ट होती है जो बलके सोरी हो गया ये वाले का तो भी आप कर सकते हैं उस तरीके के मताबिक यो अभी हमने जो भी सम्थ की 50 वैसे भी कर सकते हैं पौर सी सिस चाहिए आपको आकर केलिकुलिटर का इस्तुमाल करते हैं तो देख लेते हैं और सॉरी 64 होता है ना FOURज़ चिस तो होता ही नहीं सेंटेक्स हैरए 64 आप देखें तो 15 आ 3 4 इस तरह लिख लें उपर आप भेखने 6 को इतने नमबर की इस के उपर उपर लिखते जहें 6 पी आपका सुरी फिर फाइव होता है फाइव के बाद क्या आता है फूर फूर के बाद क्या थ्री तो आप जो ठ्री से कट जाएगा और यह आपका हो जाएगा 210 रू थ्री और और जबाएंगा 15 और फिर्टरीका भी एक है NCR निकालने का इस तरह भी निकाल सकते हैं या फिर फैक्टोरियल का जो फामूला बढ़ा है उसके साथ सभी आप निकाल सकते हैं और करते तो थोड़ा सब आप एसे समझार हूं कि हमने अगर 64 निकालना है तो आपने उस पे क्या एक यह तरीका कार्गी होता है यह बहुत लेंथी हो जाएगा 6 को भी वल्टिप्लाइ करते जाते हैं फैक्टोरियल से या फिर पर निकालेंगे तो भी आपका यही आंसर आएगा कर लेते हैं थोड़ी सी एक्स्प्रिनेशन 6C आप यह पर फैक्टोरियल में निकाले 6 का फ इतादूं अब को फोर ऊपका ओटका को ताइगा वुटीयल ट् Lawrence भान्टीफ़र आएगा तो इसे तरह से यहां पर आपका फॉर का फैक्टोरियल ही हो गया और यह शिक्स-माइनस यह आगर तो फॉर करेंगे तो इतना हो गया तो तो यह होता है अब आप चाहे दो इसको सारे को सौल करके देखें एक आप तो सेवन ट्वंटी डिवाइड भाई आपने करना है यहां पर तो आपका फिप्टी नहीं आएगा यह देख लें तो इसके निकालने के फेराद थी सी जीरो आपका जो है वह वन होता है कि आपने एक चीज़ याद रख लेनी है कि एनसी कोई भी जीरो पर आगर आती है ऑग हो गया वन के एक वड़ तो यह तो ऐसी रहेगा कि बाद आप आते हैं यहां पर question 7 के उपर in the expansion of a plus b की power and the general term is term का formula है general term r plus 1 जो होती है क्या होता है ncr a की power n minus r होती है और b की power r होती है यह general term का formula है terms निकाल लेगा इसमें देखे कौन सा है यह b ncr a की power n minus r और b की power r यहापका formula है question number देखे अब 7 तक हो गए उसके बाद 8 9 10 11 12 तक नहीं है इसके अंदर 13 और सिर्फ 16 यह दो होंगे ncn जैसे 4c4 1 होता था ncn भी आपका 1 नहीं होगा n mean कोई भी digit ले ले 4c4 कर ले 5c5 कर ले 5c5 तो 1 नहीं होगा मतलब ncn5 sorry one है कोई भी number अगर उसी के ncr पर आजे तो वह one नहीं होगा उसके बाद आपका binomial series 4 आपका one plus x की power n अगर होती है तो यह आपको होता है कि अगर n का अगर determinant clear जाए और वो less than to one होना यह शर्त होती है तब ही आपका जो binomial छूरम है वो valid होता है यहाद तक हमने इस इसको understand कर सके कि हम क्या discuss का रहे थे और इसके साथ student अच्छी तरह से practice की जिएगा अब तक कि हमने इसके जो इना वाइनो मेर चूरम चप्टर 3 मैच 113 का है और चप्टर 2 है मैच 123 जो के electrical electronics का है और इन दोनों का यह सेम चप्टर है अच्छी तरह से practice करनी है आपने आपको इसके प्ले लिस्ट में सबके सब जो है वो exercise के questions और short questions और आपके जो multiple choice questions है वो सबके सब आपको arrange की ओवर मिल जाएंगे प्ले लिस्ट में इसके साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनलों पर सबस्क्राइब नी किया तो चैनलों के सबस्क्राइब भी कर लें साथ ही बेल आइकन में क्लिक भी कर दें वीडियो को लाइक करें शेयर करें पूर भी question क्यों रही वगए रहा तो कमेंट कीजिए आपके साथ मिलाकात होगी दौाओं में याद रखेगा अला हाफिज